नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो इतनी मज़ेदार सी चटनियाँ जिसे खाकर आपको मज़ा ही आ जाएगा। इसमें से जो एक चटनी है वो है ड्राई और एक तो बढ़िया सी चटनी है जिसे आप पकौड़े, पराठे, समोसे, कचौरी सभी के साथ ले सकते हैं। सबसे पहले हम ये लाल वाली चटनी बनाएंगे जो dry chutney है। उसके लिए एक बाउल में आपको डाल देना है दो से तीन कप बेसन, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और बेसन का गोल हमें बनाना है। तो जो बेसन का गोल है वो ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला, तो एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना। और देखिए हाथों से ये इस तरह से गिरना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने तेल को गरम करने रख दिया है। अच्छा गरम होना चाहिए तेल। जैसे ही तेल गरम हो जाए तो ये जो गोल है ये हाथों में इस तरह से लेना है और तेल में छोड़ते जाना है, देखिए इस तरह से। और इसे आपको अच्छे से फ्राई कर लेना है, यानी कि तल लेना है, एकदम ये कुरकुरा एकदम क्रिस्पी हो जाए। डायरेक्ट आपको इसे मिक्सर में ही डाल देना है। इसी तरह से मैंने दूसरा भी ऐसे ही अच्छे से फ्राई कर लिया और इसे भी हम मिक्सर में डाल देंगे। साथ ही साथ ये गरम गरम तेल में हम डालेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, छिलकों के साथ ही मैंने डाली है। इसे भी हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। उसके बाद इसे भी निकाल कर हमें मिक्सर जार में डाल देना है। साथ ही साथ अब हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे ढककर पीस लेना। पानी वगैरह मत डालना क्योंकि ये सूखी चटनी यानी कि dry chutney है, बनकर तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म चावल के ऊपर डालकर खा सकते हैं, खिचड़ी के ऊपर, दाल चावल के ऊपर, पराठों के साथ खा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगती है। हरी वाली चटनी बनाएंगे, उसके लिए एक मिक्सर जार में डाल दें एक कप ताज़े धनिया के पत्ते अच्छे से वॉश करके काट कर, चार से पाँच हरी मिर्ची, तीन से चार लहसुन के कलियाँ, दो चम्मच भुने हुए चने, नमक स्वाद के अनुसार, एक नींबू का रस, एक चौथाई चम्मच जीरा और एक चौथाई कप पानी। पानी ज़्यादा मत डालना, बस इतना ही, और इसे ढककर पीस लेना। तो ये वाली हरी चटनी आप समोसे, कचौरी, पकौड़े, रोटी, पराठे सभी के साथ ले सकते हैं। तो दोनों तरह की चटनियाँ बहुत ही बढ़िया लगती है। और ये जो लाल वाली चटनी है, सूखी वाली, इसे आप पाँच से छः दिन तक रख भी सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तो दोनों तरह की चटनियाँ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.